हाय एवरीवन, आप सबका स्वागत है CODE4EDUCATION में। जैसे कि गाइस आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, ये हमारी फाइनल वीडियो है गाइस, क्योंकि हमने इससे पहले चार वीडियोस बनाई थी इसी वेबसाइट से रिलेटेड, तो जिसमें हमने सबसे पहली वीडियोस में कवर करा था आपका हेडर सेक्शन बिल्कुल रिस्पॉन्सिव के लिए, एंड सेकंड में हमने बैनर का रिस्पॉन्सिव देखा था पूरे डेस्कटॉप के वर्जन के साथ, एंड थर्ड में हमने देखा था आपका आवर our services का सेक्शन, एंड उसके बाद में आपका आवर फीचर का सेक्शन, ओके। एंड उसके बाद में हमने देखा था फोर्थ वीडियो में, उसमें हमने प्राइस का सेक्शन देखा था, एंड उसके बाद में हमने गैलरी का देखा था पूरा रिस्पॉन्सिव, ओके। इस इस वीडियो में हम देखेंगे आपका ये एक्सपर्ट का सेक्शन एंड उसके बाद कॉन्टैक्ट का, एंड इसके साथ में आप ऊपर देख रहे होंगे ये अंडरलाइन, ओके, जिस सेक्शन पे ये जाता है हमारा जैसी वैसे ही हमारा नेविगेशन चेंज हो जाता है, ओके। ये फंक्शनैलिटी भी हम इसी वीडियो में देखेंगे, तो ये सारा कुछ इस वीडियो में देखेंगे बिकॉज ये फाइनल वीडियो है हमारी इसकी। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये पूरी की पूरी सीरीज समझ में आई होगी। अगर आपने इसे नहीं देखी पूरी सीरीज तो मैं लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दूंगा प्लेलिस्ट का, एंड कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दूंगा, मैं इसको पिन कर दूंगा जिससे कि आपको वो चीज प्लेलिस्ट की मिल जाए, लिंक की आप देख सकें, ओके। बिकॉज आपने एक भी वीडियो छोड़ दी ना गाइस तो आप ये वेबसाइट डिजाइन नहीं बना पाएंगे, ओके। तो चलिए बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे हमारा ये डिजाइन बन गया था जैसे कि आपने पिछली वीडियोस में देखा, ठीक है, ये हमने कंप्लीट कर लिया। इसके बाद सबसे पहले हम क्या करते हैं, स्टार्ट अपना आवर एक्सपर्ट का सेक्शन, ठीक है, जो हमारी टीम है उसका सेक्शन बेसिकली, ओके। यहाँ पे मैं सेक्शन के अंदर यहाँ पे क्लास ले रहा हूँ, ठीक है। इस पे मैं क्या कर रहा हूँ वो देखिए। सबसे पहले तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रहा हूँ सर्विसेज, ओके। ये मैंने आपको बताया कि कुछ क्लासेस मैं यूज कर रहा हूँ, ये रीयूज कर रहा हूँ जो हमने ऑलरेडी कर ली थी, ठीक है, उन्हीं को मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। एंड देन इसके बाद में यहाँ पे मैं आईडी ले रहा हूँ एक आपका एक्सपर्ट, ठीक है। एंड ये आईडी हम कहाँ पे रखते हैं ये आपको मैंने बताया हर वीडियो में, ये हमारा ये रहा, ठीक है। ऐसी मैं कॉन्टेक्ट के लिए भी लूंगा अभी, एंड इसका यूज करेंगे वो जो आपका नेविगेशन है ना उस पार्ट के लिए, ठीक है। वो कैसे करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा। एंड यहाँ पे मैं क्लास ले रहा हूँ एक, ठीक है। एंड यहाँ से कंटेनर सबसे पहले तो, ठीक है, कंटेनर ले लिया मैंने। इस कंटेनर के बाद मेरे पास एक रो होगा, ओके, मैंने एक रो ले लिया, ठीक है। इस रो के बाद मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे एक डिव लूंगा, ठीक है। इस डिव में मैं क्या करूंगा, आपका सेक्शन, आपका हेड, ठीक है, ये चीज हो गई। एंड कॉल एस एम ट्वेल्व, ठीक है, ये चीज हो गई आपकी। इसके बाद मैं यहाँ पे लूंगा एच फोर, ठीक है। एच फोर के अंदर होगा आपका क्या, एच फोर के अंदर होगा आपका स्पैन, ठीक है। इस स्पैन पे हम लिखेंगे आवर, ओके, ठीक है। एंड इसके बाद होगा आपका एक्सपर्ट, ठीक है। एंड इसके बाद आपका आपका आएगा डमी, और डमी टेक्स्ट आपको पता है हमारा किस पे है, सब लाइन पे है, तो हम यहाँ से करेंगे इसको कॉपी एंड हम यहाँ कर देंगे पेस्ट, ठीक है। ये हो गया हमारा क्या, डमी टेक्स्ट, ठीक है। इसके बाद अब क्या, अब हमारा मेन है इसमें क्या काम, इसमें हमारा कंटेनर हो गया, ये रो हो गया, ठीक है। इस रो के बाद क्या करेंगे हम, इस रो के बाद एक और रो लेंगे गाइस, ठीक है।
एंड इसमें कर क्या रहा हूं मैं वो आपको देखिए। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम स्लाइडर यूज करेंगे। ओके, आपने देखा ना उस सेक्शन में मैंने स्लाइडर था, क्योंकि जो मैं वीडियो की सबसे पहली वीडियो थी ना उसमें मैंने डिटेल में आपको डेमो दिया था पूरी वेबसाइट का कि हम क्या क्या यूज करेंगे। हमने इसमें आपका लाइट बॉक्स यूज किया है, नेविगेशन यूज किया है, एंड उसके बाद में अब इसमें ऑल कैरोसेल यूज करना है। तो उसके लिए कैसे सेटअप करते हैं वो देखिए। सबसे पहले एक डिव लेते हैं, ठीक है। एक डिव पे क्या करते हैं हम, सबसे पहले यहाँ पे हम लेते हैं आवर हाइफन टीम्स, ठीक है, एंड यहाँ लेते हैं ऑल कैरोसेल, ठीक है। अब देखिएगा मैं ये क्यों ले रहा हूँ, कैसे मेरे को कैसे पता कि ये यही चीज लेनी है और तभी काम बनेगा, ठीक है। ये सारी चीज अभी देखिए मैं आपको समझाता हूँ। इसके बाद ये चीज ले ली मैंने। अब इसके बाद मैं यहाँ पे आइटम लूंगा। अब ये आइटम की क्लास कहाँ से आई वो देखिए। सबसे पहले मैं आऊंगा ब्राउजर पे, यहाँ सर्च करूंगा ऑल कैरोसेल, ठीक है। इसके बाद सबसे पहले home page, okay. Home page पे आने के बाद सबसे पहले मैं जाऊंगा डेमो पे, ओके। इसी चीज को मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया था डाउनलोड करके कैसे लिंक करा था मैंने, वो भी मैं अभी आपको दोबारा बता दूंगा। तो बेसिक्स पे क्लिक करूंगा मैं, बेसिक्स पे ऐसे क्लिक करूंगा, सबसे पहले मेरे को ये फंक्शन कॉल कराना होगा, ओके। ये अभी हम कराएंगे। उससे पहले आए HTML समझिए। HTML में मैंने अभी क्या करा, मैंने एक क्लास ले ली अपनी, उस क्लास के ऊपर मैंने एक डिव लिया। तो उस डिव पे मेरे पास ये था कि लाइक मैंने ये दो क्लासेस अभी कॉल करा दी, ओके, जो कि अभी आपने देखा। इसके बाद हमारे पास मैंने क्या कहा कि मेरे पास एक आइटम डिव है, ठीक है। इस आइटम डिव के अंदर हमारा सारा कंटेंट होगा, ओके। तो अभी मैं क्या करने जा रहा हूं, मैं इस आइटम डिव को डिजाइन करने जा रहा हूं, ओके। तो देखिए अब कैसे होगा। तो यहाँ पे मैं क्या होगा, मैं यहाँ पे एक, एक डिव ले रहा हूं, ठीक है। ये आइटम है, ये आइटम का डिव है, ठीक है, ये हो गया। इसके बाद एक डिव है मेरे पास, सपोज ये रहा, ये देखिए, ठीक है। इसके अंदर मैंने क्या करा, आवर टीम, ठीक है, इस नाम से। इसके अंदर मेरे पास एक और डिव होगा, इसमें क्या होगा, इसमें पिक होगा, ठीक है। इस पिक पे एक इमेज होगी, इमेजेस नाम के फोल्डर के अंदर, ठीक है। एंड यहां से क्या होगा, एक्स वन ये, ठीक है, ऑल्ट होगा हमारे पास, ठीक है। ऑल्ट में मैं क्या लिख दूंगा यहाँ पे, टीम मेंबर, ठीक है। एक क्लास होगी हमारी किसकी, बूटस्ट्रैप की, ये देखिए, ठीक है। ये क्या हुआ, ये इमेज का पार्ट था, ठीक है। इसके बाद अब क्या होगा यहाँ पे, अब यहाँ पे होगा हमारे पास कंटेंट। यहाँ पे मैं क्लास ले रहा हूं कंटेंट टीम, ठीक है, ये हो गया। इसमें हमारे पास क्या है कि एच थ्री है मेरे पास, एच थ्री पे एक टाइटल नाम की क्लास होगी, ठीक है। ये सारी क्लास हम CSS से अभी मॉडिफाई करेंगे, ठीक है। ये हो गया हमारा, ये एच थ्री था। इसके बाद क्या होगा, मेरे पास एक स्पैन है, इस स्पैन पे भी एक क्लास होगी गाइस, ठीक है। वो स्पैन की क्लास क्या होगी, वो पोस्ट होगी, ठीक है। एंड उसके बाद में यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम, फाउंडर कॉमा, स्पा, ठीक है, ये चीज हो गई, ये स्पैन हो गया। इसके बाद अब मेरे पास एक यूएल है, इस यूएल पे क्या करना है, मेरे को क्लास देनी है एक, ठीक है, और क्लास का नाम है सोशल। क्यों? क्योंकि इस पे आइकन्स आएंगे, जो आपने होवर करके इफेक्ट देखा है ना इसका, जो मैंने दिखाया था आपको वो, ठीक है। मैंने अभी नहीं दिखाया, बट मैंने जब आपने, अगर आप शुरुआत से फॉलो कर रहे होंगे तो आपको पता होगा, मैंने डिटेल में ये चीज़ बताई थी आपको क्या क्या इफेक्ट है किसमें, ठीक है। इसके बाद अब इसके अंदर मैं क्या करूंगा, फॉन्ट ऑसम का आइकन ले आऊंगा मैं, ठीक है, फा फा, ठीक है, Facebook, ठीक है, ये चीज़ है। ये कैसे मैं यहाँ कॉल करा रहा हूँ वो भी देख लीजिए एक बार। तो यहाँ पे फॉन्ट ऑसम के लिए लिखेंगे हम font awesome icon, okay, and इसके अंदर मैं, मैं इसके अंदर कैसे बिना फॉन्ट ऑसम आई लिए उस चीज को कॉल करा रहा हूँ वो समझिए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, Facebook, Facebook आ गया, Facebook पे क्लिक करा मैंने। Facebook के बाद जो मैं मेरे पास क्लास है ना, ये इसी क्लास को लेके मैं क्या कर रहा हूँ, बस मैं यहाँ पे एंकर टैग पे दे दे रहा हूँ, मेरे को नहीं चाहिए वो ए टैग, ओके। तो मैं आई यूज का टैग का यूज ही नहीं कर रहा, मैं सीधा ए के ऊपर रख रहा हूँ क्लास को। तो ऐसे आप कर सकते हैं, स्पैन पे रख सकते हैं, ओके, किसी भी चीज पे। तो इस चीज को आप फॉलो करिएगा, ठीक है। एंड इसके बाद में क्या है आपका, ये कॉपी करके पेस्ट कर दे रहा हूं मैं दो बार, ठीक है। एंड इसके बाद होगा आपका Twitter, ठीक है, इसके बाद होगा आपका लिंक्डइन, ठीक है। ये तीनों चीज आ गई आपकी। ये चीज हो गई किसके लिए, ये फर्स्ट आइटम के लिए, ये पहला आइटम है आपका, ओके। इसके बाद मैं करूंगा इसको कॉपी, इसके बाद कर दूंगा मैं इसे पेस्ट, इसके बाद मैं करूंगा इसके यहाँ पे चेंज करूंगा इमेज, ठीक है। इसके बाद चेंज करूंगा मैं इसका नाम, ठीक है। ये सारा कुछ मैं आपको डिटेल में इसलिए समझा रहा हूं क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि आपको स्लाइडर लगाना आना ही चाहिए गाइस, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे आएंगे आपका स्किन एक्सपर्ट, ओके, ये चीज हो गई। इसके बाद अब क्या करना है आपको, ये एक हो गया आपका सेकंड वाला था, इसके बाद एक और पेस्ट करा मैंने, यहाँ क्या होगा आपका, यहाँ थ्री होगा आपका, ठीक है। अब यहाँ चेंज कर रहा हूं मैं आपका नाम, ठीक है, नाम चेंज कर रहे हैं हम यहाँ पे, ये नेम हमने चेंज कर दिया। इसके बाद अब यहाँ पे इसका पोस्ट चेंज कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ हम क्या कर रहे हैं आपका, यहाँ पे आपका आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे हमने टेक्स्ट चेंज कर दिया, ये हो गया आपका फोर्थ के लिए, ठीक है। इसके बाद अब क्या है, अब ये चीज हो गई आपकी, बट अब इसके बाद क्या है, हमारे तीन ही मेन थे, अब हम चाहते हैं तीन को रिपीट करना, ओके। तो अब तीन को रिपीट करने के लिए क्या करना होता है वो देखिए, ठीक है। तो मैं करूंगा यहाँ से कॉपी, मैं कर दूंगा यहाँ पेस्ट, दैट्स इट। तो ये रिपीटेड हो गए, ठीक है, ये चीजें रिपीटेड हो गई, ठीक है, क्योंकि हमें वो स्लाइडर बनाना ना, तो इसलिए हम तीन यूनिक रख रहे हैं एंड उसी को कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब वो स्लाइडर में कन्वर्ट करना है हमें, तो उसके लिए क्या चाहिए, तो उसके लिए यहाँ पे जो जेएस मिल रही है ना हमें, तो हम इसे करेंगे कॉपी, हम चलेंगे यहाँ पे अपनी जेएस फाइल पे, ठीक है।
एंड यहाँ पे कर देंगे पेस्ट, ठीक है। ये हमने कर दिया यहाँ पे क्या, यहाँ कर दिया हमने पेस्ट, ठीक है। एंड इसके बाद अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, यहाँ पे सबसे पहले लिखेंगे आपका टाइटल। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि पता लगना चाहिए ना हम क्या चीज कर रहे हैं। एंड यहाँ पे अब चाहिए हमें क्या, आईडी या क्लास, तो हमने यहाँ पे ऑलरेडी आईडी दे रखी थी, हम इसी आईडी का यूज करेंगे। एंड यहाँ कर देंगे पेस्ट, ओके, हैश के साथ में, क्योंकि आईडी है वो। एंड इसके बाद में लूप होगा आपका ट्रू, एंड यहाँ से लगाना है आपको क्या, ऑटो प्ले, ठीक है, ये भी होगा आपका ट्रू, ओके, ठीक है, ये चीज हो गई। इसके बाद में मार्जिन आपका टेन ही रहेगा, ठीक है। इसके बाद में आपका रिस्पॉन्सिव, रिस्पॉन्सिव में क्लासेस, ठीक है, ये भी आपका ट्रू होगा क्योंकि रिस्पॉन्सिव चाहिए इस लेटर हमें, ठीक है। नैव बार आपका फॉल्स होगा, नहीं चाहिए हमें। नेक्स्ट एंड प्रीवियस का पूछ रहे हैं बेसिकली हम, ठीक है, वो नहीं चाहिए हमें इसमें। इसके बाद अब क्या चाहिए हमें, अब हमें चाहिए डॉट्स, तो हम क्या ले रहे हैं यहाँ पे डॉट्स को क्या कर देंगे ट्रू, ठीक है, ये चीज हो गई। एंड यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, जीरो स्क्रीन, इट मींस कि लाइक कि ये स्क्रीन साइज हम डिवाइड कर रहे हैं तो कितना कितना दिखना चाहिए। पहले आपको तीन दिखना चाहिए, वन थाउजेंड स्क्रीन से ऊपर आपको थ्री दिखेगा, उससे नीचे आपको यहाँ पे टू दिखेगा, एंड जो फोन होंगे उस पर वन दिखेगा, दैट्स इट, ठीक है। ये यहाँ पे हमने डिफाइन कर दी ये सारी चीजें, ठीक है। इसके बाद इसे करेंगे सेव, ठीक है। इसके बाद चलेंगे यहाँ ब्राउजर पे एंड देखेंगे कि हमारा स्लाइडर कन्वर्ट हुआ या नहीं। तो नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा, तो यहाँ पे स्लाइडर आपका बना नहीं। अब ये क्यों नहीं बना वो देखिए, क्योंकि यहाँ पे आप आएंगे, यहाँ पे हमारे पास ये आईडी थी एंड इस आईडी के बाद ये आईडी यहाँ पे थी, ठीक है। इससे हमने इसको कन्वर्ट करा, कैसे, ये चीज यहाँ पे हमने यूज करी, बट ये आपका देख रहे हैं ये आपका चल नहीं रहा है। ये क्यों नहीं चल रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है गाइस। यहाँ पे देखिए एरर आ रहा है, तो इस एरर को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे कोट्स रह गया है आपका, जिसकी वजह से ये स्लाइडर बना ही नहीं और इसलिए वो स्लाइडर वहां दिखा ही नहीं। हमने यहाँ पे कोड लगा दिया। अब इसके बाद चलेंगे यहाँ ब्राउजर पे एंड देखेंगे नीचे आके कि हमारा स्लाइडर बना या नहीं। ये देखिए हमारा स्लाइडर बन चुका है। ये देखिए मैं ड्रैग कर रहा हूँ तो ये आपका स्लाइडर चल रहा है, ओके। अब इसी चीज को हमें करना है डिजाइन, ठीक है। अब देखिए कैसे करेंगे इसको डिजाइन। तो अब यहाँ पे आएंगे एंड यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले अपनी CSS, ठीक है, जो भी हमारे स्लाइडर से रिलेटेड CSS है वो लिख लेंगे हम यहाँ पे, ठीक है। तो अब क्या करना है, अब हमें हम लिखेंगे यहाँ पे सबसे पहले तो कमेंट करना है, ये चीज हो गई। इसके बाद अब क्या करना है, हम इसे लेंगे, ठीक है, कंपनी टीम को लेंगे यहाँ पे एंड इसको करेंगे यहाँ पे सबसे पहले डिजाइन, यहाँ से कॉपी पेस्ट, ठीक है। एंड इसके बाद में पैडिंग बॉटम से फाइव आर एम की, ये बॉटम के लिए, ठीक है। एंड इसके बाद में आवर टीम लेंगे, ठीक है। इसमें क्या करेंगे, आपका टेक्स्ट लाइन होगा आपका सेंटर फर्स्ट, एंड इसके बाद होगा आपका पोजीशन रिलेटिव, ठीक है। एंड इसके बाद में कलर बताएंगे आप वेयर के साथ में, जो कि आपने देखा, एंड टेक्स्ट कलर, ठीक है। ये कहाँ पे ये क्लासेस वो देखिए आप। सबसे पहले इसको अभी हमने करा, इसके बाद अभी हम क्या कर रहे हैं आपका, ठीक है, ये आवर टीम्स था, एंड यहाँ पे आपका इसके अंदर आपका क्या है, आपका आवर टीम है, ठीक है। एक टीम्स है, एक आवर, ठीक है। तो ये जो दोनों डिफरेंस आप देख रहे हैं। तो इसके बाद यहाँ पे आप आएंगे तो देखेंगे तो ये देखिए अभी आपको कुछ इस तरीके का है, इसमें चीजें चेंजेस नहीं हुई ज्यादा, क्योंकि ऑलरेडी वहां पे आपको इमेज दिख रही है। तो कुछ चीजें पहले लिख लेते हैं, देन उसके बाद ही हम देखेंगे अब। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, आपका आवर टीम ले रहे हैं, इसके अंदर की इमेज को सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, विड्थ हंड्रेड परसेंट, ठीक है। एंड इसके बाद में अब क्या करना है मेरे को, आवर टीम, ठीक है, डॉट कंटेंट के अंदर की टीम, ठीक है। ये सारा कुछ अभी हम क्या करते हैं, पहले डिजाइन कर लेते हैं, देन उसके बाद देखेंगे आर जी बी ए, ठीक है। एंड इसके अंदर ब्लैक कलर ले रहे हैं हम, ठीक है, डॉट से, ओके। एंड इसके बाद में पोजीशन एब्सोल्यूट, ओके। एंड इसके बाद जो इसकी होगी हाइट होगी हंड्रेड परसेंट की, ओके। विड्थ क्या होगी आपकी हंड्रेड परसेंट की होगी, ठीक है। एंड इसके बाद में लेफ्ट जो होगा आपका जीरो होगा, ठीक है। टॉप क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। एंड इसके बाद में टेक्स्ट अलाइन सेंटर होगा, ठीक है। एंड इसके बाद में पैडिंग टॉप से, ओके, टॉप से 45% का होगा। ये चीज दिख रही है आपको। एंड इसके साथ ही में एक चीज और लगाएंगे इसमें, ट्रांसफॉर्म, एंड ट्रांसफॉर्म के साथ यूज करेंगे पर्सपेक्टिव गाइस। क्यों? क्योंकि वो जो होवर इफेक्ट उसके अंदर मैंने दिखाया था ना आपको, वो बनाने के लिए, ठीक है। एंड इसके साथ में रोटेट का भी यूज करेंगे। एंड रोटेट कौन सा वाला आएगा आपका, रोटेट एक्स आएगा, ठीक है। एक्स के अंदर 19 माइनस डिग्री का आपको यहाँ पे वैल्यू रखनी है, ठीक है। ये चीज बता दी हमने। इसके साथ में ट्रांसफॉर्म ओरिजिन रखेंगे, और ओरिजिन में सबसे पहले centre and top, it means कि ऊपर से नीचे की तरफ आएगा ना गाइस, तो इसलिए हम ये चीज रख रहे हैं। एंड इसके बाद में ट्रांजिशन, एंड ट्रांजिशन में ऑल, ठीक है, 0.5 एस, एंड इसके बाद में इजी 0 एस, ठीक है। ये किसके लिए हो गया, ये ट्रांजिशन के लिए हो गया। एंड इसके बाद में आपका ओपेसिटी कितनी हो गई, जीरो, ठीक है। ये किस चीज के लिए है ये वो देखिए आप। सबसे पहले यहाँ पे आपका ये कंटेंट है ना, ये सारा कंटेंट जो नीचे दिख रहा था ना, वो ये उस चीज के लिए। तो यहाँ पे आप आएंगे ना, यहाँ पे आने के बाद आपको अब दिख रहा होगा कि यहाँ पे है ही नहीं वो चीज। क्यों? क्योंकि वो तो हमें होवर पे दिखाना था गाइस, ठीक है। ये उस चीज का इफेक्ट है। तो आप क्या करेंगे नेक्स्ट, तो नेक्स्ट आएंगे अपनी सीएसएस पे, एंड यहाँ पे करेंगे अब आपका यहाँ से डॉट आवर, ठीक है, टीम पे अगर होवर होगा, ठीक है, डॉट कंटेंट टीम, ठीक है। इसके साथ में ग्रुप कर रहे हैं हम किसको, डॉट लगाएंगे पहले एंड आवर के एक्टिव पे, ठीक है, ये एक्टिव के भी, एक्टिव के लिए भी कर रहे हैं हम। एंड इसके साथ में ही ये हो जाएगा सबसे पहले तो ओपेसिटी आपका, और यहाँ पे क्या दिखाना है आपको वन कि वो दिखता रहे। एंड इसके बाद में ट्रांसफॉर्म, ट्रांसफॉर्म में आपका क्या होगा, पर्सपेक्टिव होगा। एंड यहाँ पे 25 तो होगा ही आपका, बट ये एंगल जो होगा वो जीरो हो जाएगा आपका, इट मीन्स की डिग्री, ठीक है। ये किसके लिए, ये होवर के लिए। एंड इसके बाद में पहले इसके अंदर का चीजों को डिजाइन कर लेते हैं, देन उसके बाद देखेंगे अब। तो यहाँ पे आपका आवर टीम है आपका, ठीक है, डॉट कंटेंट, ठीक है, के अंदर की टीम डॉट टाइटल, ओके, जो टाइटल है उसको कर रहे हैं अभी। तो वेयर ले रहे हैं यहाँ पे, वेयर लेने के बाद आप स्लाइड देखेंगे यहाँ पे टेक्स्ट कलर कलर, ठीक है। एंड इसके बाद में margin zero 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 point six two R E M, ठीक है, ये दे रहे हैं हम। एंड इसके बाद में डिस्प्ले ब्लॉक, ओके। एंड इसके बाद में क्या होगा आपका फॉन्ट साइज होगा, फॉन्ट साइज में कितना होगा one point six three R E M, ठीक है। एंड इसके बाद में फॉन्ट वेट होगा आपका क्या सिक्स हंड्रेड, ठीक है, ये चीज दिख रही है। एंड इसके बाद में अब क्या करना है आपको, इसके बाद में आवर टीम, ठीक है, डॉट कंटेंट, ठीक है। एंड इसके बाद में पोस्ट, अगर यहाँ पे डायरेक्ट पोस्ट है तो वहां पे क्या करना है आपको, वो देखिए margin zero zero top and right से one point five six three R E M, ठीक है, ये चीज बता दी। एंड इसके बाद में डिस्प्ले ब्लॉक, ओके। एंड इसके बाद में फॉन्ट साइज है आपका क्या zero point nine three eight R E M, ठीक है, ये चीज हो गई किसकी, ये सारी क्लासेस मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये रही आपकी क्लास, देन उसके बाद टाइटल, पोस्ट एंड ये आपका यहाँ पे सोशल, ठीक है, ये सारी चीजें दिख रही हैं आपको। इसके बाद अब करना क्या है आपको, इसके बाद अब यहाँ पे आना है डॉट आवर टीम पे आना है, डॉट सोशल लेना है, ठीक है। अब इस पे करना है आपको मार्जिन 1.2 आर ई एम टॉप से 0 0, ठीक है, ये चीज हो गई। एंड इसके बाद में पैडिंग होगा आपका क्या 0, ठीक है। लिस्ट स्टाइल क्या होगा आपका नन, ये एल आई को दिया है हमने, ठीक है। इसके बाद अब क्या करना है हमें यहाँ पे डॉट आवर टीम, ठीक है, डॉट शो, यहाँ पे सोशल के बाद एल आई, एल आई पे display, display inline block, okay, ये चीज हो गई आपकी। एंड इसके बाद में यही चीज इतनी करने के बाद अभी भी आप देखेंगे ना ब्राउजर पर चल के, तो ये देखिए आपका होवर इफेक्ट तो बन गया, ये देखिए, ठीक है, बट उसके अंदर के कंटेंट को तैयार कर रहे हैं गाइस अभी हम, इसलिए मैं अभी आपको वो चीज दिखा नहीं रहा। तो अभी हम धीरे धीरे देखेंगे। पहले हम क्या करते हैं, पहले रेडी कर लेते हैं डॉट सोशल के अंदर के एक ही एंकर को, ठीक है। एंड इसके बाद ब्लॉक, ओके, एंड कलर के लिए वेयर, ओके, यहाँ पे वेर ले लिया मैंने, ठीक है। इसके बाद फॉन्ट साइज, ठीक है, 1.2 R E M, okay, and height कितनी होगी यहाँ पे आपकी 2.5 आर ई एम की, ठीक है। एंड इसके बाद में विड्थ जो होगा आपका 2.5 आर ई एम हो गया। एंड इसके बाद जो लाइन हाइट होगी आपकी, ओके, लाइन हाइट हो गई आपकी 2.5 आर ई एम, ठीक है। एंड इसके बाद में बॉर्डर रेडियस देंगे जो आपका यहाँ पे जीरो होगा, ठीक है। और इसके साथ में बैकग्राउंड, बैकग्राउंड कलर, ओके, उसमें वेयर होगा आपका। वेयर में हम क्या करेंगे, सेकेंडरी कलर आएगा आपका, ओके, ये चीज हो गई। एंड इसके बाद में मार्जिन राइट होगा आपका zero point three one, zero point three one three R E M, ठीक है, ये दिखा आपको। एंड इसके बाद में लेंगे हम यहाँ पे क्या आपका ट्रांजिशन होगा आपको, ठीक है। ट्रांजिशन में ऑल 0.5 एस, इजी 0 एस, ठीक है, ये चीज बता दी हमने। इसके बाद इसी को हम क्या करेंगे, पोजीशन रिलेटिव, ठीक है। ये सारा किसके लिए, ये आपका सोशल के अंदर जो एंकर है ना उसके लिए, इसके लिए, ठीक है। इसके बाद चलेंगे ब्राउजर पे, एंड ब्राउजर पे आने के बाद आप देखेंगे तो ये देखिए आपको दिख रहा होगा, बट अभी क्या है कि वो चीज आपकी प्रॉपर नहीं बनी, ठीक है। तो वो कैसे दिखेगी वो देखिए। अभी क्या है कि आपका पोस्ट भी सही नहीं आ रहा, पोस्ट में भी दिक्कत है आपकी, जो आपका ये पोस्ट है इसमें, ठीक है। तो इसको करेंगे स्पेस देंगे यहाँ पे, ठीक है, फर्स्ट एंड सेकंड थिंग कि आप इसको व्हाइट कलर भी बताएंगे ना, वो भी रह गया हमारे यहाँ, ठीक है। एंड इसके बाद चलेंगे यहाँ ब्राउजर पे, तो ये देखिए ब्राउजर पे आने के बाद आपको अब दिख रहा होगा कि उसका टाइटल, पोस्ट एंड यहाँ पे आइकन्स हैं, बट अभी इफेक्ट बाकी है गाइस। इफेक्ट देखिएगा क्या इफेक्ट रह गया उसका वो। अब क्या करना है अभी हमें, अब यहाँ पे हमारे पास क्या है कि हमने एल आई को भी कर लिया, एंकर को भी कर लिया, बट अब क्या है हमारे पास कि अब हमें होवर इफेक्ट तो देना है। होवर इफेक्ट के लिए अब क्या करना है हमें, अब करना है हमें आवर टीम, ठीक है, डॉट सोशल एल आई के ए पे होवर, ठीक है, एंड इसके बाद में आवर टीम, ठीक है, पे अगर एक्टिव है कोई क्लास, ठीक है, first hover and active both के लिए कर रहे हैं हम ये चीजें, ठीक है। तो उस पर क्या करना है, उसका border radius, okay, border radius 50% का हो जाना चाहिए फर्स्ट, ठीक है, ये चीज। इसके बाद में टेक्स्ट डेकोरेशन को नन रहना चाहिए उसके एंकर टैग को, ओके। यहाँ पे चलेंगे एंड यहाँ देखेंगे तो ये देखिए जैसे ही मैं होवर कर रहा हूँ ये सर्कल बन जा रहा है, दिख रहा है आपको, यही चीज सब पे चल रही होगी अब, ये देखिए, तो ये चीज हो गई। इसके बाद में अब क्या करना है मेरे को, अब वो जो डॉट्स है ना उन डॉट्स पे भी कलर चाहिए मेरे को, लाइक ऑल कैरोसेल के डॉट्स आ रहे हैं ना उन पे भी कलर चाहिए। तो मैं क्या कर रहा हूँ टीम के बाद डायरेक्ट अब मैं उठा रहा हूँ आपका क्या, अब मैं डायरेक्ट उनकी ऑल कैरोसेल वालों की थीम क्लासेस उठा रहा हूँ, डॉट थीम, ठीक है, ये देखिए ऑल डॉट्स। अभी मैं आपको ये इंस्पेक्ट करके दिखाऊंगा ये चीज कैसे निकालते हैं, ठीक है। और यहाँ से स्पैन कॉमा, ठीक है, डॉट, ठीक है, एस लगाना है यहाँ पे, जो हमने क्लास दी थी वो है ये, ओके, एक्टिव। अभी क्या है हमने एक्टिव का ऊपर लिख दिया, अब यहाँ पे होवर का आएगा आपका, के अंदर के स्पैन को, ठीक है। इस पे क्या करना है, बैकग्राउंड कलर में वेयर एंड यहाँ पे हमारा सेकेंडरी कलर, ठीक है, फर्स्ट ये चीज दिख रहा है। एंड इसके साथ ही में अब क्या कर रहे हैं हम यहाँ पे, यहाँ से इसको कॉपी करके पेस्ट करने, ठीक है, एंड पेस्ट करने के बाद डॉट्स के ऊपर अगर डिसेबल क्लास जो आती है ना गाइस बाय डिफॉल्ट ये, तो उस डिसेबल क्लास पे भी हमें वो शो करता रहे, तो उसके लिए हम ये रख रहे हैं यहाँ पे डिस्प्ले ब्लॉक, ओके। तो इसके बाद चलेंगे यहाँ ब्राउजर पे, एंड ब्राउजर पे आने के बाद आपको यहाँ पे डॉट्स का कलर दिख रहा होगा, ये देखिए होवर करने पे आपको ये डॉट्स का कलर दिख रहा है एंड स्लाइड भी चल रहा है आपका, ठीक है। ये कैसे क्लास उठाई वो समझिए। तो मैं यहाँ पे इंस्पेक्ट कर रहा हूँ, इसको मैं नीचे लेके आता हूँ जिससे कि मैं आपको समझा सकूँ। इसके बाद आपको दिख रहा होगा ये क्लास है आपकी, इस पे एक्टिव आ रहा है एंड इसके अंदर स्पैन है, मैंने बस यही गेट करा है, ओके। ये देखिए साइड में आपको दिख भी रहा होगा ये CSS यहाँ पे आ रही है, ठीक है। इसी चीज को गेट करा है बट अपनी क्लास के साथ, कि वो उनकी अपनी क्लास भी ना इफेक्टेड हो बट हमारा डिजाइन भी बन जाए, ठीक है। तो ये चीज हो गया, तो ये हमारा सेक्शन बन गया, ठीक है। इसके बाद अब यही सेक्शन हमें क्या करना है, हमें देखना है कि रिस्पॉन्सिव में क्या दिक्कत तो नहीं आ रही इस सेक्शन के अंदर। तो हम क्या करेंगे इसको क्या इंस्पेक्ट, ठीक है। एंड मैं इसको थोड़ा साइड में लेके चलता हूँ। मैं सबसे पहले इसको आपको आईपैड पे दिखाता हूँ। ये देखिए ये स्लाइडर यहाँ पे चल रहा है आपका, सही। इसके बाद आईपैड पे आते हैं, आईपैड पे ये दो हो जानी चाहिए, ये देखिए सही है, दो हो गए आपके। अब ये फोन पे एक हो जाना चाहिए जो कि हमने दिया था वहां पे, ये देखिए तो ये एक है यहाँ पे, ठीक है। तो आपका इसका मतलब सही है ये। ये देखिए यहाँ पे भी आपका होवर चलेगा ये, ठीक है। तो ये चीज आपकी क्या है, बन गई, किस चीज के लिए, आपका एक सेक्शन। इसके बाद अब आपका क्या है, अब आपका है कॉन्टैक्ट, ओके। अब आपको क्या बनाना है, कॉन्टैक्ट बनाना है, क्योंकि जो आपका फुटर है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब इसमें फुटर कैसे बनाएंगे वो देखिए आप। इसको मैं करूंगा यहाँ से कॉपी, ठीक है, मैं करूंगा यहाँ पेस्ट, इसको एग्जिट को हटाऊंगा मैं यहाँ से, मैं लिखूंगा यहाँ पे फुटर, ठीक है। एंड इसी चीज को मैं कॉपी करके मैं पेस्ट कर दूंगा यहाँ पे, ठीक है। एंड मैं यहाँ लिख दूंगा आपका एग्जिट, दैट्स इट, ठीक है। ये चीज आपकी हो गई। इसके बाद अब इसी चीज के अंदर हम कैसे करेंगे चीजों को डिजाइन, वो देखिए। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे सेक्शन, क्लास, फुटर, ठीक है, ये चीज ले लिया मैंने। एंड यहाँ पे मैं एक आईडी ले रहा हूँ, उस आईडी का नाम है आपका कॉन्टैक्ट, जो कि मैंने कहाँ दी थी, नेविगेशन में मैंने अभी आपको दिखाया था। मैंने फुटर ले लिया टैग यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे मैं क्लास ले रहा हूँ, ठीक है। इस क्लास में मैं क्या कर रहा हूँ, फुटर बॉक्स, ओके। एंड इसके बाद में मैं यहाँ पे क्लास ले रहा हूँ, ठीक है, कौन सी, कंटेनर, ठीक है, ये क्लास ले ली मैंने। इसके बाद में मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं क्लास ले रहा हूँ किसकी, बूटस्ट्रैप की, बूटस्ट्रैप की है सारे क्लासेस, ठीक है।
एंड इसके बाद में क्लास, ठीक है, col L G three, it means कि बड़ी स्क्रीन पे थ्री रहना चाहिए एंड स्मॉल स्क्रीन पे जाके टू में हो जाएगा, तो हम उसके लिए यूज करेंगे सिक्स। यहाँ पे डिव दिख रहा है आपको, ठीक है, ठीक है, ये क्लास ले ली मैंने यहाँ पे। एंड इसके बाद में यहाँ पे अब क्या कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे यहाँ पे लूंगा मैं आपका अबाउट सेक्शन के लिए, ठीक है, ओके। एंड यहाँ पे मैं पी ले रहा हूँ, इस पी के अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, एक इमेज का ले रहा हूँ, ठीक है, इमेज एस आर सी, ठीक है, लोगो एट, ठीक है, ये मैंने यहाँ पे ले लिया, ये लोगो है, ओके। इसके बाद मेरे पास डमी कंटेंट है, ठीक है, तो वो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे हमारे पास नोटपैड है, तो इस यहाँ से मैं इस फाइल से कर लूंगा इसको कॉपी एंड मैं यहाँ कर दूंगा पेस्ट, ठीक है, ये चीज हो गया। इसके बाद अब ये तो हो गया हमारा, ठीक है। इसके बाद अब मैं क्या करूंगा, मैं इसको करूंगा कॉपी, मैं करूंगा पेस्ट, ठीक है। एंड पेस्ट करने के बाद कुछ चीजें सेम रहेंगी, लाइक ये क्लास आपकी सेम रहेंगी, ठीक है। यहाँ पे आपकी क्लास चेंज हो जाएगी एंड ये कंटेंट हट जाएगा आपका। तो पहले कंटेंट हटाते हैं, क्लास बदलते हैं एंड क्लास क्या आ जाएगी आपकी, फुटर मेन्यू, ठीक है, ये चीज आ गई आपकी। इसके बाद में सबसे पहले यहाँ पे आएगा एच फोर, एच फोर पे एक क्लास आएगी आपकी यहाँ पे, वो क्लास का नाम होगा आपका फुटर, ठीक है, एंड then विजिट। यहाँ पे क्या लिखना है मेरे को, यहाँ पे लिखना है यूजफुल लिंक्स, ठीक है, ये चीज मैंने बता दी यहाँ पे। इसके बाद मैं यूएल ले रहा हूँ, ठीक है, यूएल के बाद एल आई, ठीक है, एल आई के अंदर ए एच आर ये, ठीक है, हैश ये ले लिया मैंने, इसमें मैंने अबाउट बता दिया सबसे पहले, ठीक है, अबाउट बता दिया। इसके बाद मैं करूंगा इसे कॉपी, फिर मैं करूंगा पेस्ट, ठीक है। उसके बाद मैं एक डमी, ये डमी है सब कुछ, ठीक है, याद रखिएगा डमी है ये सब कुछ। एंड इसके बाद यहाँ पे क्लिक, आपको जो रखना है वो रख सकते हैं, बट मैं अभी इसे डमी के ही तरह बना रहा हूँ चीज़ों को, करियर, ठीक है। इसके बाद अब आएगा आपका टीम, फिर उसके बाद है यहाँ पे आपका क्या, सर्विसेज, ठीक है। ये किसके लिए हो गया, ये आपका लिंक्स के लिए। इसके बाद इसे करेंगे कॉपी, यहाँ करेंगे पेस्ट, ठीक है। पेस्ट करने के बाद अब क्या होगा, यहाँ पे क्लासेस सेम है, ठीक है, मेन्यू मेन्यू विजिट, बस यहाँ पे क्या चेंज हो जाएगा आपका, यहाँ पे आपका चेंज होगा लिंक की जगह क्विक क्विक लिंक्स, ठीक है, ये चीज हो गई आपकी, ठीक है, फर्स्ट। एंड यहाँ पे क्या करना है आपको, अब यहाँ पे चेंज करना है आपको टेक्स्ट, ठीक है, और कुछ नहीं करना है यहाँ पे, यहाँ पे आपको एल आई है, कॉपी पेस्ट, ठीक है। अब यहाँ पे क्या लिखना है आपको, यहाँ पे लिखना है आपको मैसेज, यहाँ पे इसके बाद आएगा आपका हेयर कट, ठीक है, एंड इसके बाद में आएगा आपका अब यहाँ पे वैक्सिंग, ठीक है। इसके बाद में आपका आ जाएगा मेकअप, ठीक है, ये चीज हो गई आपकी। इसके बाद अब क्या करना है, ये आपका हो गया एक और, ठीक है। मैं इन सब के बीच में गैप कर देता हूँ जिससे कि आपको डिप्स की क्लोजिंग पता लगते रहे, वरना कंफ्यूजिंग हो जाएगी थोड़ी, ठीक है। ये देखिए ये स्पेसिंग हो गई। इसके बाद करेंगे इसको कॉपी, करेंगे पेस्ट, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले तो क्लास ऐड करनी है जीरो, यहाँ पे विजेट के साथ में अबाउट की क्लास भी आएगी, ठीक है। एंड इसके बाद में अब यहाँ पे क्या होगा आपका न्यूज़ लेटर सबसे पहले तो, ठीक है, ये यूएल होगा नहीं आपका। अब अब यहाँ पे क्या होगा वो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे मैंने आपको दिखाया कि वहाँ पे आपका इनपुट था, तो यहाँ पे क्या रखना है इनपुट, इसके अंदर इनपुट होगा सबसे पहले तो, टाइप क्या होगा आपका, टाइप बताएंगे हम इसको टेक्स्ट, ठीक है। एंड इसके बाद में नेम दे देंगे इसको एक, नेम कुछ भी हो सकता है गाइस, यहाँ पे मैं ऐसे ही दे रहा हूँ डमी नेम, ठीक है। एंड इसके बाद में क्लास, ठीक है, एंड इसके बाद में फॉर्म कंट्रोलर प्लेस होल्डर, और यहाँ पे लिख रहे हैं your email, ठीक है। ये चीज़ हो गई, ये किसके लिए, ये आपका इनपुट के लिए। इसके बाद अब क्या करना है, इसमें मैं इसमें स्पैन भी लूँगा, ठीक है, क्योंकि वो हमें दिखाना है ना उसका बटन, तो वो चीज़ मैं यहाँ पे है आपका, तो यहाँ पे क्लास, ठीक है, इस क्लास में हम क्या करेंगे आपका इनपुट, ठीक है, ग्रुप, ठीक है, बी टी एन, ठीक है, ये चीज़ हो गई आपकी। इसके बाद में इसी के अंदर बटन होगा आपका, टाइप क्या होगा आपका, सबमिट होगा वो, ठीक है। एंड क्लास यहाँ पे लेंगे हम क्या आपकी, यहाँ पे लेंगे साइड, ठीक है, ठीक है, ये हो गया आपका बटन। एंड इसके बाद में आई, ठीक है, ये दिख रहा है आपको फा फा फा, एंड यहाँ से आपका पेपर प्लेन, ठीक है, एंड ओ, ठीक है, ये चीज हो गई। ये क्या था आपका, ये फॉन्ट ऑसम का आइकन था, ठीक है, जो कि मैंने आपको समझा रखा है मैं कैसे निकालता हूँ एंड उसको कैसे कॉल कराता हूँ, ठीक है, ये चीज हो गई आपकी। तो ये सारा कुछ किसका था, ये ग्रुप वाला पार्ट था। इसके बाद भी अब आपको यहाँ पे लेना क्या है वो देखिए। इसके बाद अब आपको यहाँ पे करना क्या है, क्लास लेनी है आपको, एंड इसके बाद में कॉन्टैक्ट, ठीक है, details P T four, it means कि पैडिंग टॉप से फोर होना चाहिए आपका भी यहाँ पे, ओके। इसके अंदर एंकर, एच आर एफ, ठीक है, इस एच आर एफ के बाद इसमें हैश होगा, ठीक है, एंड इसके साथ में एक डमी नंबर होगा, जो भी आपको रखना है वो रख दीजिएगा। मैं यहाँ पे जस्ट ऐसे रख दे रहा हूँ कोई भी नंबर, ठीक है। एंड इसी के साथ में सपोज मेरे पास एंकर आ गया ये, ठीक है, इसके आगे अब मेरे को आइकन दिखाना है, तो मैं क्या करूंगा, फॉन्ट ऑसम का आइकन डायरेक्ट यहाँ पे ले लूंगा, ठीक है, एंड फा फा, ओके, फा फा, ठीक है, एंड यहाँ पे, ठीक है, ये चीज हो गई आपकी। एंड इसके बाद में इसी में मैं क्या करूंगा, कॉपी करूंगा मैं इसको, ठीक है, पेस्ट कर दूंगा, ठीक है, एंड then इसके बाद में आपका एनवलप हो जाएगा पहले तो, एंड इसके बाद में आपका यहाँ पे जीमेल आएगा आपका, तो जीमेल के लिए बस आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना, टेक्स्ट लिख देना है बस आपको, ब्यूटी स्पा, ये है मेरा डमी टेक्स्ट, ठीक है, ये एक यूएल हो गया। इस यूएल के बाद में एक और यूएल आएगा यहाँ पे, ठीक है, इस पे क्या होगा आपका, यहाँ पे आपका क्लास होगी सोशल आइकन्स, ठीक है, ये हो गया आपका। इसके बाद इसमें एल आई है आपका, इस एल आई के हैश, ठीक है, ये चीज दिख रही है आपको। इसके बाद अब क्या करना है, इसमें आई लेंगे, क्लास लेंगे, ठीक है, फा फा Facebook, ठीक है, ये चीज हो गई आपकी। इसमें जो Facebook है वो आपका यहाँ पे ये है, देखिए। एंड इसके बाद करूंगा मैं इसको कॉपी, करूंगा पेस्ट, ठीक है। एंड इसके बाद यहाँ पे मैं ले लूंगा इसको Twitter को भी, ठीक है। एंड इसके बाद मैं ले लूंगा यहाँ पे इसको Instagram के लिए, ठीक है। ये सारा कुछ ले लिया मैंने, ठीक है। तो ये सारा कुछ किसका था, ये मेन वाला फुटर, जो ऊपर का फुटर था ना जिसमें कंटेंट था सारा, ये उसके लिए था, ठीक है। इसके बाद एक मिनी फुटर भी आएगा, ठीक है। तो वो देखिए वो क्या होता है, ये चीज तो आपका हो गया, ये किसके लिए था, ये इस वाले के लिए था, ठीक है। इसके बाद एक मिनी फुटर और आएगा। तो मिनी फुटर वो होता है जहां पे आपका ऑल राइट रिजर्व लिखा रहता है ना गाइस वेबसाइट के बारे में, कि वो 2021 में बनी है या जब भी बनी है, जिस ईयर में भी, एंड ऑनर कौन है उसका, ये सब लाइक ओके, रिजर्व किसके पास है, राइट्स, ये सब चीजें। तो वो आपका कैसे है वो देखिए आप, यहाँ से क्लास कंटेनर, ठीक है। इसके बाद में क्या करना है आपको, क्लास रो यहाँ पे ले ली मैंने, एंड इसके बाद में एम डी ट्वेल्व ले रहा हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है, ये चीज़ हो गई। एंड इसके बाद में क्लास, ठीक है, एंड यहाँ से मैं रख रहा हूँ कॉपीराइट, एक क्लास का नाम दे रहा हूँ मैं, ठीक है, कॉपीराइट, ठीक है, टेक्स्ट, जिससे हम मॉडिफाई कर सकें इसे, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट चाहिए मेरे को, वो डमी टेक्स्ट, तो मेरे पास कहाँ पे है, हमारे पास नोटपैड पे है पहले से, इस पे सब लाइन पे, तो मैं यहाँ से करूँगा इसको कॉपी एंड मैं यहाँ कर दूंगा पेस्ट, ठीक है। मैं एक भी हटा देता हूँ ये, ठीक है, ये आप समझ रहे हैं, ये चीज़ यहाँ पे है, तो इसको मैंने यहाँ पे ये चीज़ कर दिया एंड अपने यहाँ पे CODE4EDUCATION का है, ठीक है। इसके बाद चलेंगे यहाँ ब्राउजर पे, एंड ब्राउजर पे रिफ्रेश होने के बाद आप देखेंगे तो ये देखिए, ठीक है, आपको चीज़ें दिख रही हैं कि लाइक कि आपको समझ में आ रहा होगा कि लाइक यहाँ पे जो भी चीज़ है कि यहाँ पे आपके आइकन्स आ रहे हैं, ठीक है। एंड इसके बाद में आपको यहाँ पे आइकन्स भी दिख रहे हैं, ये भी दिख रहा है जीमेल और लिंक्स, एंड यहाँ पे पूरा डिटेल, ठीक है। एंड यहाँ पे नीचे आ रहा है, ठीक है। ये पूरा डिजाइन बनेगा आप कैसे CSS से, वो देखिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, अपनी CSS पे चलते हैं। अब क्या करना है मेरे को वो देखिए, CSS में आते हैं। CSS में आने के बाद अब क्या करते हैं, यहाँ पे फुटर CSS, ठीक है। अब इसके बाद में डॉट फुटर लेते हैं सबसे पहले तो, एंड यहाँ पे क्या करते हैं, टॉप से क्या होगा आपका थ्री आर एम होगा, ठीक है। एंड बैकग्राउंड कलर होगा आपका वेयर, वेयर के बाद में यहाँ में ब्लैक कलर चाहिए तो प्राइमरी ब्लैक, ठीक है। एंड इसके बाद में क्लिप पाथ चाहिए हमें, ठीक है। क्लिप पाथ के अंदर हमें चाहिए क्या, पॉलीगन, ठीक है। पॉलीगन में हमें चाहिए 68% फर्स्ट, ठीक है। एंड उसके बाद चाहिए जीरो कॉमा हंड्रेड परसेंट, ठीक है, जीरो, ठीक है, एंड इसके बाद hundred percent again, ninety seven percent again, comma, ठीक है, हंड्रेड, हंड्रेड, ठीक है, zero, hundred, zero, three percent, ठीक है। ये किसके लिए, ये ब्लैक वाले के लिए। यहाँ पे आप आएंगे ना, यहाँ पे आने के बाद आप देखेंगे तो ये देखिए ब्लैक में आ रहा है और थोड़ा सा आपको शेप दिख रही होगी, जो मैंने हल्की सी वो क्लिप पाथ लगाई है ना, उसकी वजह से चेंज हो रही है वो चीज़, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। इसके बाद अब क्या करना है इसमें, अब यहाँ पे आएंगे आपका फुटर बॉक्स, ठीक है। इसमें क्या करना है अब आपको पैडिंग लेनी है आपको यहाँ पे कितनी, फाइव आर एम की एंड जीरो, it means कि टॉप एंड बॉटम से होगी बट लेफ्ट एंड राइट से नहीं होगी। यहाँ चलेंगे एंड यहाँ आने के बाद आप देखेंगे तो देखिए स्पेस आ गया आपका, ठीक है। अब क्या इसके बाद में, इसके बाद में अब क्या करना है आपको, यहाँ पे आएंगे डॉट फुटर, ठीक है, dot footer menu L I के ए, एल आई के ए को ग्रुप कर रहे हैं हम, ठीक है, एंड इसके पी को भी ग्रुप कर रहे हैं हम, ठीक है, एंड इसके अंदर के यूएल के, यूएल के एल आई को डायरेक्ट, पी को भी ले लिया, यूएल को भी ले लिया एंड मेन्यू वाले को भी ले लिया, सबको ले लिया हमने। एंड इसके बाद में वेयर, वेयर में हम क्या कर रहे हैं, टेक्स्ट कलर, ठीक है, फर्स्ट, एंड इसके बाद में लिस्ट स्टाइल क्या होगा आपका, नन रहेगा ये, ठीक है, पहली चीज। अब मैं थोड़ी चीजें पहले इसमें कवर कर देता हूँ, देन उसके बाद ही आपको वहां पे दिखाऊंगा कि क्या-क्या चीजें चेंज हो रही हैं, ठीक है। तो मैं अभी क्या कर रहा हूँ, आपका एंकर को डिजाइन कर रहा हूँ आपके, ठीक है, एंड 0.9 आर ई एम होगा आपका यहाँ पे, ठीक है, टू आर ई एम, ओके। इसके बाद में क्या करना है, इसके बाद में आपका ट्रांजिशन है, यहाँ पे ट्रांजिशन में आपको 0.3 एस करके छोड़ देना है, दैट्स इट. ये किसके लिए, ये आपका यूएल के अंदर ए के ऊपर। तो यहाँ चलेंगे ब्राउजर पे एंड ब्राउजर पे आने के बाद आप देखेंगे तो ये देखिए व्हाइट कलर में भी हो गया और थोड़ा सा स्पेस आ गया आपका लाइन हाइट की वजह से। इसके बाद क्या करना है अब आपको, इसके बाद चलेंगे यहाँ पे एंड यहाँ आने के बाद अब आप करेंगे फुटर मेन्यू यूएल के एल आई पे ए पे जब होवर होगा, ठीक है, कलर वेयर, वेयर में क्या होगा आपका सेकेंडरी कलर, ठीक है, और इस पे मैं लगा दूंगा नॉट इंपॉर्टेंट कि जब ये होवर होगा तो ये चाहिए ही चाहिए मेरे को, ठीक है, ये चीज कर दी मैंने, ठीक है। इसके बाद चलेंगे यहाँ ब्राउजर पे एंड ब्राउजर पे आने के बाद आप देखेंगे तो देखिए होवर करके आपको ये चीज मिल रही है, ठीक है, ये चीज तो हो गई। बात क्या, इसके बाद लेंगे फुटर एंड फुटर के बाद अब आपका आएगा यहाँ पे ये चीज ले ली एंड इसमें सबसे पहले करेंगे आपका लाइन हाइट कितना, थर्टी पिक्सल का, ओके। एंड यहाँ से मार्जिन कितना होगा आपका, मार्जिन में होगा आपका टेन पिक्सल का, ठीक है। एंड इसके बाद में फॉन्ट साइज कितना होगा, 18 पिक्सल का, ठीक है। एंड इसके बाद में फॉन्ट वेट कितना होगा आपका, 600 का, ठीक है। एंड इसके बाद में कलर बताएंगे आपका वेरिएबल से, एंड वेरिएबल्स में कौन सा कलर आएगा आपका, व्हाइट दिखाना है तो व्हाइट, ठीक है। और ये सारा कुछ कहाँ कहाँ है वो देखिए एक बार, समझिए पहले चीज़ों को, देन उसके बाद आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। सबसे पहले हमने इसे करा, फिर उसके बाद हमने इसे करा, ठीक है। एंड उसके बाद इससे हमने डायरेक्ट इस चीज़ को नहीं करके हमने डायरेक्ट इसको लिया है अभी, ठीक है। इसको अभी करेंगे बट अभी हमने इसको करा है, ठीक है। इसके बाद अभी आप देखेंगे इस चीज़ को करने के बाद अभी चलेंगे हम ब्राउजर पे, एंड ब्राउजर पे आने के बाद आपको दिख रहा होगा ये चीज़, ये देखिए, ठीक है। बट अभी भी सारी चीज़ें नहीं हुई हैं, अभी टाइटल आपको दिख रहा होगा बोल्ड और ये सब चीज़ें, बट अभी करना क्या है वो देखिए आगे। आगे जाने के बाद min min footer, okay, text line क्या होगा इसका, सेंटर होगा फर्स्ट, पैडिंग क्या करेंगे 32 पिक्सल का एंड लेफ्ट एंड राइट से 0। बॉर्डर क्या होगा आपका, टॉप से होगा, कितना 0.0650 REM, okay. Solid where, where में क्या करना है आपको, सेकेंडरी कलर, ठीक है। ये क्यों करा, क्योंकि अभी हमारा क्या था, सारा कुछ तो सेंटर आ रहा था बट ये नहीं आ रहा था, तो मैंने सोचा इसको भी पहले कर लेते हैं, देन उसके बाद ऊपर की चीज को करेंगे तो आपको क्लियरली दिखेगी चीजें, ठीक है। अब आपको ये भी सेंटर में दिख रहा है एंड इसी के अंदर की चीजों को थोड़ा सा मॉडिफिकेशन कर लेते हैं पहले, जब अगर कर ही दिया है हमने तो, ठीक है। पी लेने के बाद सबसे पहले आपका मार्जिन हटाएंगे इस पे से, लाइन हाइट होगा आपका यहाँ पे कितना 1.6 आरईएम, ठीक है। फॉन्ट साइज होगा आपका यहाँ पे, ठीक है, कितना होगा 0.850 आरईएम का, ठीक है, ये चीज हो गई। एंड इसके बाद में कलर होगा आपका यहाँ पे, क्या होगा कलर आपका, टेक्स्ट कलर होगा आपका, ठीक है, ये चीज है। एंड इसके बाद में फुटर, ओके, पी ए, ठीक है, ये चीज है। एंड इसके साथ में वेयर, वेयर में क्या करना है आपको, सेकेंडरी कलर देना है गाइस, ठीक है, ध्यान रखिएगा। एंड फॉन्ट वेट में आपको क्या करना है अब आपका 500, ठीक है। ये सारा कुछ किसके लिए हो रहा है, ये मिनी वाले के लिए। यहाँ पे, यहाँ पे देखिए आप आके HTML में एक बार यहाँ पे आप आएंगे ना नीचे, तो जो चीज मैंने अभी आपको यहाँ पे बना के दिखाई ये इस चीज के लिए। यहाँ पे चलेंगे फिर एक बार आप, एंड चलने के बाद आप देखेंगे तो ये देखिए आपको ये चीज, ये डिजाइन हमने कर लिया फुटर का, ठीक है। बट अभी ऊपर के वाले में अभी बहुत काम है क्योंकि इनपुट भी है, चीजें भी है, ठीक है। तो वो कैसे करेंगे तो वो भी देख लीजिए। अब आएंगे यहाँ पे CSS में, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे आपका, यहाँ पे देखेंगे आपका अबाउट सबसे पहले तो, ठीक है। एंड इसके अंदर कॉन्टैक्ट डिटेल्स, ओके, एल आई, ये चीज हो गई। एंड इसके बाद में मार्जिन बॉटम देखेंगे 0.8 आरईएम का, ठीक है, फर्स्ट, ठीक है। इनमें थोड़ी बहुत चीजें पहले कर लेते हैं, देन वहीं देखेंगे उसके बाद में। एंड इसके बाद में कॉन्टैक्ट डिटेल के एल आई पे लास्ट चाइल्ड, ओके, जो भी लास्ट होगा ना उस पर क्या करना है आपको, उस पर मार्जिन नहीं चाहिए, ठीक है, तो जीरो, दैट्स इट, ठीक है। फर्स्ट, इसके बाद में, इसके बाद में जैसे ही आपको यहाँ पे अबाउट है ना, ठीक है, डॉट कॉन्टैक्ट डिटेल, ठीक है, इसमें क्या है आपका एल आई के अंदर डायरेक्ट आई, इट मीन्स की font awesome, okay, padding right से कितनी होनी चाहिए, ओके, जीरो पॉइंट आर ई एम, ठीक है, यहाँ पे कॉलन आ गया, ठीक है, ये चीज हो गई। एंड इसके बाद में वेयर, वेयर में क्या होगा अब आपका, यहाँ पे टेक्स्ट कलर देना है आपको, ठीक है, ये चीज दे दी आपने, किसके लिए, आई के लिए। इसके बाद में इसी चीज के अंदर आपको एक चीज और करनी होगी, वो है आपका अबाउट के साथ में एल आई के साथ एंकर, एंकर के लिए, एंकर पे भी तो आपको कलर देना है गाइस, तो वो कैसे होगा वो देखिए, यहाँ पे ये है आपका टेक्स्ट वाइट, ठीक है, ये चीज होगी। इसके बाद में अब क्या करना है आपको, यहाँ पे आपका डिटेल्स के अंदर के एल आई को, इट मीन्स कि एल आई जो है आपका उसका लिस्ट स्टाइल भी तो नन करना है, तो वो कर देंगे हम यहाँ पे नन, ठीक है, डिस्प्ले इनलाइन ब्लॉक कर देंगे, ठीक है, एंड मार्जिन देंगे यहाँ पे टू आर ई एम का first, zero point three R E M का लेफ्ट एंड राइट से, ठीक है, ये चीज हो गई आपकी। एंड इसके साथ में ये सारा कुछ एल आई के लिए कर रहे हैं, तभी मैं आपको अभी दिखा नहीं रहा हूँ, तो एक एक करके दिखाऊंगा मैं भी आपको। तो ये क्यों कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे ये कॉन्टैक्ट वाले के लिए नहीं होगा, क्योंकि ये गलती कर दी मैंने यहाँ पे, ये कॉन्टैक्ट के लिए नहीं है, ये आपका सोशल आइकन्स इसके लिए है, ठीक है। एंड यहाँ पे भी आपका यही आएगा, क्योंकि वो तो खत्म हो चुका है ऊपर वाला। इसके बाद आपका आइकन्स एल आई के ए पे आई, ठीक है। इस पे क्या करना है आपको, इस पे करना है टू पॉइंट फाइव आर ई एम का फर्स्ट सबसे पहले, एंड इसके बाद में टू पॉइंट फाइव आर ई एम, ठीक है। इसके बाद में लाइन हाइट, ठीक है, टू पॉइंट फोर आर ई एम, ठीक है। एंड इसके बाद में टेक्स्ट अलाइन क्या करना है आपको, सेंटर करना है, ठीक है। एंड कलर बताना है आपको यहाँ पे क्या होगा कलर आपका, टेक्स्ट कलर होगा आपका यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद में बॉर्डर वन पिक्सल सॉलिड, ठीक है, वेयर एंड वेयर के बाद में सेकेंडरी कलर, ठीक है, ये चीज हो गई। एंड इसके बाद में बॉर्डर रेडियस, ठीक है, बॉर्डर रेडियस कितना होगा, टू आर ई एम का होगा, ओके, ये चीज बता दी हमने। इसके बाद में इसी पे ट्रांजिशन भी यूज करेंगे। ट्रांजिशन में क्या करेंगे हम, zero point three S easy in out, ये चीज हो गई। ये किसके लिए, आई के लिए, ठीक है, समझिए। अब इसके बाद आपको मैं समझा देता हूँ एक बार में जो भी लिखा है अभी तक, क्योंकि थोड़ा सा ज्यादा हो गया तो आप भी कंफ्यूज हो रहे होंगे। ये अभी इसके लिए चल रही है CSS, अभी हमने इसके लिए खत्म करी थी CSS, ठीक है, इन सब के लिए। तो आप चलिए अब देखते हैं एक बार। यहाँ पे आने के बाद आप देखेंगे तो ये सर्कल बना हुआ आपको दिख रहा है, जो कि अभी अभी हम लिख के आए हैं। यहाँ पे आपको ये चीज दिख रही है पूरे के पूरे व्हाइट एंड आइकन के साथ में, ये चीजें अभी हमने लिख दी हैं। यहाँ के यूएल पे तो हमने कर ही दिया था। अब चलते हैं एक बार अब दोबारा अपनी CSS पे। अब क्या करना है नेक्स्ट, अब इसी पे होवर इफेक्ट भी तो देना है, जो आइकन्स हैं आई के उस पर होवर इफेक्ट देना है हमें, तो वो कैसे होगा, अबाउट के सोशल आइकन्स के एल आई के ए पे ए पे नहीं होगा आई पे होवर क्योंकि आई का रखा है ना हमने गाइस तो इसीलिए बैकग्राउंड में सेकेंडरी कलर होना चाहिए। जैसे ही होवर होगा ना सेकेंडरी कलर फिल होगा एंड then उसके बाद में वेयर और उस टाइम पे उसका कलर ना व्हाइट हो जाना चाहिए, ठीक है? एंड ट्रांसफॉर्म क्या होना चाहिए आपका, यहाँ से ट्रांसलेट, ठीक है? अब मैं यहाँ पे पिक्सल्स में नहीं बता रहा, यहाँ पे यहाँ पे मैं जीरो पॉइंट आर में रख देता हूँ, दैट्स इट, यही चीज। इसके बाद चलेंगे यहाँ ब्राउजर पे, एंड ब्राउजर पे आने के बाद आप देखेंगे तो ये देखिए ये आपका इफेक्ट बन गया यहाँ के लिए, ओके, ये चीज बन गई। इसके बाद अब क्या करना है वो भी देख लीजिए। इसके बाद अब क्या करेंगे हम यहाँ पे, यहाँ पे आपका आएगा डॉट साइड बटन, ठीक है, यहाँ पे कलर, कलर में सबसे पहले आपका क्या आएगा यहाँ पे व्हाइट टेक्स्ट, ठीक है, क्योंकि व्हाइट होना चाहिए। एंड इसके बाद में बैकग्राउंड, ठीक है, बैकग्राउंड में वेयर लेंगे, वेयर लेने के बाद सबसे पहले आपका सेकेंडरी कलर होगा आपका यहाँ पे, ठीक है। एंड इसके बाद में पैडिंग बताएंगे यहाँ पे आपका कितना 0.6 आरईएम का, 1 आरईएम का, ठीक है। एंड इसके बाद में आपका डिस्प्ले ब्लॉक, ठीक है, ये चीज हो गई आपकी। इसके बाद में अब यहाँ पे फॉन्ट साइज भी चाहिए हमें, ठीक है, तो वो कितना होगा 0.875 आरईएम, ठीक है। एंड इसके साथ में आउटलाइन नहीं चाहिए हमें, नन कर देंगे इसको, ओके। कर्सर क्या चाहिए आपका, ठीक है, पॉइंटर, ओके। एंड इसके बाद में बॉर्डर क्या करेंगे हम, आपका बॉर्डर विड्थ जीरो होगी इसकी, ठीक है। बट बॉर्डर स्टाइल जो होगा ना इसका, वो क्या होगा आपका सॉलिड होगा, क्यों वो देखिए। अब इसके बाद यहाँ पे दिख रहा होगा आपको बॉर्डर कलर एंड ट्रांसपेरेंट करेंगे यहाँ पे, ठीक है, ये चीज हो गई। एंड इसके बाद में लाइन हाइट क्या करेंगे आपका यहाँ पे लाइन हाइट, ठीक है, 1.4, ठीक है, 2857, ठीक है, थोड़ा सा कैलकुलेशन वाली है ये लाइन हाइट, ठीक है। एंड डेकोरेशन को नन करेंगे नॉट इंपॉर्टेंट के साथ में, इट मीन्स कि इंपॉर्टेंट कि ये होना ही नहीं चाहिए। बॉर्डर रेडियस, ठीक है, जीरो पिक्सल का सबसे पहले, पॉइंट टू फाइव आर का, ठीक है, पॉइंट टू फाइव आर का एंड जीरो, ठीक है। ये चीज किसके लिए, ये साइड वाले के लिए। ये कहाँ पे वो देख लीजिए आप एक बार कि ये क्लास कहाँ पे दी गई है, हमने कहाँ कहाँ पे यूज करी है इस क्लासेस का। ये क्लास आपकी ये रही, ठीक है, बटन के ऊपर। इसके बाद चलेंगे यहाँ पे ब्राउजर पे, एंड ब्राउजर पे आने पे आपको दिखेगा कि ये इनपुट है आपका एंड ये बटन है आपका, ठीक है। एंड यहाँ पे बाकी सारी चीजें तो आपने बनाई ली हैं, ये देखिए फुटर की ये चीजें, ठीक है, ये सारा कुछ आपका बन गया है, लोगो आपको दिख रहा है, हमने पॉलीगन भी दे दी है चीजों को, ठीक है, ये चीज तो हो गई। इसके बाद में अब क्या करना है आपको, अब इसी का ना रिस्पॉन्सिव भी तो चेक करना है ना हमें, तो रिस्पॉन्सिव में कैसा दिख रहा है और कैसा नहीं दिख रहा है और कहाँ कहाँ पे हमने मिस्टेक कर रखी है वो चीज भी तो देखनी है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इंस्पेक्ट करेंगे और उसके बाद सबसे पहले आईपैड प्रो, ओके, तो यहाँ पे दिख रहा होगा आपको कि यहाँ पे बिल्कुल सही है, बट थोड़ा सा मेरे को ऐसा लग रहा है कि लाइक कि थोड़ा वो शेप सही करनी चाहिए हमें क्लिप पाथ की। तो हम क्या करते हैं, इसको यहाँ पे आएंगे और जो हमने क्लिप पाथ दिया था ना वो करते हैं कॉपी इसको, ठीक है। मैं क्लास ही कॉपी कर लेता हूँ बेसिकली, ओके। मैं पूरी क्लास ले लेता हूँ ऊपर तक हेडिंग के साथ, एंड हम चलते हैं सबसे पहले ऊपर यहाँ पे, एंड यहाँ कर देते हैं पेस्ट, ठीक है। एंड इसमें से सब कुछ हटा देते हैं, एंड यहाँ पे सबसे पहले आपका आ जाएगा क्या, वन परसेंट, ओके। यहाँ ये एक वैल्यू चेंज हो गई है, एंड उसके बाद में बाकी की कोई सी भी वैल्यू चेंज नहीं होगी, सारी सेम रहेंगी, ठीक है। सेव करते हैं, एंड इसके बाद में जो भी फुटर के और CSS है रिस्पॉन्सिव से रिलेटेड वो भी कंप्लीट कर लेते हैं, देन उसके बाद ही देखेंगे वहाँ पे कि वहाँ पे क्या क्या चीज़ें देखनी है हमें, ओके। एंड इसके साथ में एक चीज़ और है जो रिस्पॉन्सिव में हमने मिस करी है, वो है आपकी क्या, वो है आपके टीम वाले सेक्शन की, टीम वाले सेक्शन की। तो उसमें क्या रह गया था आपका, आवर टीम में हमें मार्जिन बॉटम भी तो चाहिए क्योंकि वो वहां पे चिपक रहा था, ठीक है, थर्टी पिक्सल का, ठीक है। ये चीज़ तो हो गई। इसके बाद में ये चीज़ तो मैंने पीछे वाली चीज़ की बताई है। इसके बाद में स्मॉल स्क्रीन पे चलेंगे ना, जैसे लाइक सेवन सिक्स सेवन पे, तो यहाँ पे करनी है वो चीज़। तो यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ पहले, ठीक है। एंड यहाँ से मैं इसको रिमूव करता हूँ फर्स्ट, एंड यहाँ पे मैं क्या लेता हूँ आपका, यहाँ पे आपका मार्जिन लेता हूँ, एंड ये क्लास नहीं होगी, ये क्लास नहीं है वहाँ पे, ये है अब आपकी ये वाली क्लास। तो यहाँ पे टू कर देंगे, टू आर एम का बॉटम से टॉप से आपका ये रहेगा स्पेस के लिए, ठीक है। ये चीज होगी किसके लिए, स्पेस के लिए, ठीक है। इसके बाद चलेंगे यहाँ ब्राउजर पे, एंड ब्राउजर पे आने के बाद आप देखेंगे तो शेप में थोड़ा सा डिफरेंस आपको दिख रहा होगा, एंड इस आईपैड पे आएंगे तो थोड़ा ज़्यादा दिखेगा, ये देखिए, तभी आप समझ पाएंगे। एंड इसके बाद फ़ोन पे जाएंगे तो और अच्छे से दिखेगी चीज़ें, ये देखिए, ये आपका फुटर, ये पूरा रिस्पॉन्सिव है, ये देखिए, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा डिज़ाइन आपका बन चुका है इसके अंदर, ठीक है। ये देखिए पूरा डिज़ाइन मैं आपको दिखा रहा हूँ फ़ोन का, ठीक है। एंड इसके बाद में अभी क्या है कि इसके अंदर चीज़ें हैं, क्या बाकी है वो देखिए। मैंने आपको दिखाया था कि स्क्रॉल करने का एक आइकन आता है राइट साइड में, तो वो कैसे आता है, ठीक है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है ना, वो भी तो आपको पता होना चाहिए कैसे बनता है HTML में। तो वो देखिए वो कैसे बनता है। उसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे नीचे आते हैं। सबसे नीचे आने पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे सबसे पहले तो मैं यहाँ लिख देता हूँ आपका टॉप एरो, ठीक है, ये चीज मैंने लिख दी यहाँ पे। एंड यहाँ पे मैं एक डिव क्रिएट करता हूँ सबसे पहले तो, ओके। उस पर मैं क्या करता हूँ, बैक टू, मैं जस्ट इसको यूज नहीं करूंगा क्योंकि ये चीज पहले jQuery से बनती थी, बट ये अब हम HTML से भी और CSS से ही बना सकते हैं। तो देखिए कैसे, वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, वो कैसे। ए लिया, HREF लिया, इस HREF पे मैंने क्या करा, एक हैश दे दिया सम लाइक ऐसे, देखिए टॉप बैक, ओके। एंड इसके अंदर मैंने क्या करा, फॉन्ट ऑसम का ना आई दे दिया, क्लास दे दिया, ओके। एंड इसके बाद फा फा, एंड देन क्या करना है इसके बाद आपको अप, ठीक है।
ये आइकन ले लिया मैंने यहाँ पे, ओके। ये आइकन अभी लेने के बाद कुछ इस तरीके का दिखेगा। चलते हैं बॉटम में, तभी दिखेगा आपको। ये देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा है ना, ये आपको यहाँ पे दिख रहा है। इसके बाद ये चीज कैसे आपकी वर्क करेगी वो बहुत इंपॉर्टेंट है, किस साथ में, किसके साथ में, वो देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये दिखता है आपका HTML से ही हो जाता है, बट इसके लिए हमें एक चीज चाहिए होगी, इसके लिए आईडी चाहिए होगी। तो इसकी आईडी तो हमने डिफाइन करी ही नहीं है, ठीक है। तो इसकी आईडी कहाँ पे है, तो इसकी आईडी हमें टॉप पे देनी है, ठीक है, क्योंकि हमें तो बैक करना है ना इसको, कहाँ पे, टॉप पे ना, तो इसीलिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे आप, इसको यहाँ पे लेंगे back to top, okay, and यहाँ पे एक डिव लेके, डिव लेंगे, ठीक है, आईडी लेंगे, ठीक है। इस आईडी पे क्या करेंगे, back to top, that's it, ठीक है। इतना सा करा, एक हमने बॉटम में रखा, एक हमने टॉप पे रखा, ओके, ये हमारा बॉटम पे और वो टॉप पे, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, इसके बाद इसकी लिखनी है CSS, ठीक है। तो वो देखिए उस CSS में क्या क्या चीजें कैसे कैसे वो डिजाइन होंगी, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अब क्या करना है, यहाँ पे, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ज्यादा ऊपर कर दिया, थोड़ा मैं नीचे कर देता हूँ, एंड then इसके बाद में इसको करना है स्क्रॉल, ओके, एंड यहाँ से बैक टू टॉप, ओके, दो दो हो गए, ठीक है। एंड पोजीशन फिक्स्ड करेंगे इसकी, ओके, एंड ये कहाँ से फिक्स्ड होगी, बॉटम से फिक्स्ड होगी, 4.5 REM, ठीक है। एंड यहाँ से राइट होगा आपका कितना, 2 REM का, ठीक है। एंड इसके बाद में जेड इंडेक्स होगा आपका कितना, 100, ठीक है। एंड इसके बाद में डिस्प्ले नन, ठीक है। ये चीज पहले नहीं आनी चाहिए, ठीक है। ये कब आनी चाहिए, ये जेएस वाले फंक्शन या jQuery के फंक्शन से ही बना सकते हैं, तो पहले ये नहीं दिखना चाहिए। मैं भी आपको दिखाऊंगा ये क्यों नहीं दिखना चाहिए और कैसे दिखेगा ये, ठीक है। इसके बाद है आपका यहाँ पे एंकर, इसके अंदर सीधा एंकर को ले रहे हैं, एंड एंकर पे हम क्या कर रहे हैं, 2.5 REM सबसे पहले, एंड हाइट है आपकी 2.5 REM, ठीक है, ठीक है। एंड इसके बाद में लाइन हाइट ले रहे हैं आपका, ठीक है, 2.5 REM के सेंटर में रहे, ठीक है। एंड इसके बाद में display block, okay, and background, background में क्या कर रहे हैं, वेर ले रहे हैं, वेर में हम क्या करेंगे, अपना सेकेंडरी कलर देंगे, ठीक है। एंड इसके बाद में वेर, ठीक है। अब इस क्या करेंगे, इसमें हम व्हाइट कलर चाहिए हमें, तो यहाँ पे टेक्स्ट कलर, ओके, प्राइमरी नहीं चाहिए, कलर, ठीक है। ये चीज हो गया हमारा, ठीक है। इसके बाद में टेक्स्ट अलाइन करेंगे यहाँ पे सेंटर, ठीक है। इसके बाद में अब क्या करना है, हमें बॉर्डर रेडियस देना है, थोड़ा सा बॉर्डर रेडियस देना है हमें, ठीक है। तो 0.2 REM का देंगे, ठीक है। एंड इसके बाद में अब क्या करना है हमें, अब हमें ट्रांजिशन भी चाहिए हमें, ठीक है, स्मूथली दिखाना है ना गाइस, तो ऑल इजी इन आउट, ठीक है। ये चीज दिख रहा है आपको। तो ये सारा कुछ किसके लिए था, ये हमारे आइकन के लिए। तो मैं यहाँ से करता हूँ इसको ब्लॉक, ब्राउजर पे चलते हैं और ये देखिए आपका आइकन ये रहा। ये देखिए स्मूथली आपको ये चलता हुआ दिख रहा है, क्लिक फंक्शनलिटी पहले ही चल रही है। ये देखिए मैं क्लिक करता हूँ, ये देखिए, ठीक है, स्मूथली चल रहा है। बट ये हमें ना अभी नहीं चाहिए, कस्टम नहीं चाहिए कि लाइक ये शो नहीं होना चाहिए। इसको शो कब होना चाहिए, जब स्क्रॉल का जो आपका फंक्शन है वो थोड़ा सा जब ज़्यादा हो, इट मीन्स कि जब वो ज़्यादा थोड़ा जाए नीचे यूजर, तो उसके बाद ये चीज़ दिखनी चाहिए। तो वो कैसे दिखती है वो देखिए। उसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक फंक्शन बनाता हूँ, यहाँ लिखता हूँ डॉलर, ठीक है, विंडो डॉट स्क्रॉल फंक्शन होगा आपका ये, ठीक है। इसके अंदर इफ डॉलर, डॉलर के बाद आपका यहाँ पे आएगा दिस डॉट स्क्रॉल टॉप, ठीक है, एंड इसके अंदर greater than is equal to 500। अगर ये 500 से ज़्यादा हुआ तो क्या करना है, इसको यहाँ पे डॉट लेना है, बैक टू टू टॉप, ठीक है, इस क्लास को लेना है एंड फेड इन देना है यहाँ पे, जो कि jQuery हमें प्रोवाइड कराती है, ठीक है। एंड इसी चीज़ को मैं करूँगा यहाँ से कॉपी एंड एल्स भी बनाऊंगा मैं इस, ठीक है। एंड एल्स में क्या कर दूंगा मैं, इसे फेड आउट कर दूंगा, दैट्स इट, ठीक है। ये चीज़ समझ गए आप, स्क्रॉल फंक्शन के हिसाब से मैंने ये चीज़ बनाई, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ पे कमेंट भी कर देता हूँ इसको कि ये किस चीज़ का है। ये चीज़ हो गई। इसके बाद चलेंगे यहाँ ब्राउजर पे, एंड ब्राउजर पे आने के बाद आप देखेंगे तो अभी आपको बाय डिफॉल्ट दिख रहा है। क्यों? क्योंकि अभी हमने CSS में इसको करा था क्या, ब्लॉक, तो इसको करेंगे पहले नन, एंड यहाँ चलेंगे ब्राउजर पे, एंड ब्राउजर पे चलने के बाद आप देखेंगे तो ये देखिए आपको दिख रहा है, बट जैसे ही मैं यहाँ पे जा रहा हूँ तो अब उसके बाद ये चीज़ बंद नहीं हो रही है। क्यों? ये चीज़ आपका रिफ्रेश करने के बाद, अब आप मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ, ये देखिए दिखा, ये बंद नहीं हो रहा है, ठीक है। ये क्यों नहीं हो रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये देखना पड़ेगा कि ये क्यों नहीं चल रही है फंक्शनलिटी, ठीक है। तो अब इसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ जेएस में चलूंगा, ठीक है। इसको हमने यहाँ पे रख दिया टॉप पे, ठीक है गाइस। इस टॉप पे रखने के बाद अब चलते हैं ब्राउजर पे, एंड ब्राउजर पे आने के बाद देखते हैं, ये देखिए आपका यहाँ पे आइकन आ गया, इस पे हम करेंगे क्लिक एंड ये टॉप पे गायब, ओके। तो ये चीज हो गई आपकी, ये रिस्पॉन्सिव भी बना दिया, पूरा डिजाइन बन चुका है, ठीक है। पूरा डिजाइन अभी हम देखेंगे एक बार, बट उससे पहले आपका क्या है, ये एक्टिव नेविगेशन वाला मेथड जो मैंने आपको सिखाया था पिछले से पिछली वीडियोज में भी मैंने बताया था आपको, बट इस वाले में मैं कवर कर देता हूं कि पूरा का पूरा ये स्क्रॉल फंक्शन कैसे वर्क करता है एंड कैसे बनाते हैं आप, वो देखिए जीएस के अंदर। तो यहाँ चलेंगे, यहाँ आने के बाद सबसे पहले हम क्या करेंगे, टॉप पे बना रहा हूं मैं इसको, ठीक है। एंड मैं यहाँ पे इसको दे देता हूं एक्टिव स्क्रॉल, ठीक है, एंड इसके बाद टॉप नहीं होगा, I don't know top कैसे ले रहा है एंड इसके बाद कॉन्स्ट, कॉन्स्ट में सेक्शंस, ठीक है, क्योंकि हमने हर सेक्शंस पे दिया ना गाइस, इसलिए मैं सेक्शंस ले रहा हूँ। डॉट क्वेरी, क्वेरी में क्या करेंगे हम, क्वेरी में और लेंगे क्योंकि ऑल सारे सिलेक्ट करने हैं हमें, ठीक है, क्योंकि उस, उस सेक्शन के ऊपर, सेक्शन क्यों ले रहे हैं, क्योंकि हमने सेक्शन के ऊपर आईडी दी है, ओके, वही चीजें हम इसलिए डायरेक्ट गेट कर रहे हैं यहाँ पे आईडी, ठीक है, ये चीज दिख रहा है आपको। इसके बाद में विंडो, ठीक है, डॉट ऐड, ठीक है, लिसनर पकड़ रहे हैं हम इसमें। अगर ये क्या कर रहा है आपका स्क्रॉल होगा कॉमा, तो आपको ये फंक्शन चला के देगा कौन सा, स्क्रॉल एक्टिव का, ठीक है। ये दो लाइन तो ये चीज की है कि एक में आपकी आईडी उठा रहे हैं और दूसरे में आपका वो उठा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम बनाएंगे आपका फंक्शन, मैं इसे जावास्क्रिप्ट से कर रहा हूँ, आप इसे jQuery से भी कर सकते हैं, ठीक है। एंड इसके बाद आपका यहाँ पे आएंगे, ओके, यहाँ पे आपको क्या करना है, कॉन्स्ट लिखना है सबसे पहले तो, ठीक है, स्क्रॉल वाई, ठीक है, वाई मीन्स की वर्टिकल, वर्टिकल आप सबसे पहले निकालेंगे क्या, पेज वाई ऑफसेट, ठीक है, वाई नहीं आया, एक्स आ गया ये तो वाई आएगा, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है हमें, सेक्शंस जो ऊपर लिया है उसको, उस पर फॉर ईच चलाएंगे, ठीक है। फॉर ईच के लिए मैंने क्या करा है यहाँ पे, सबसे पहले आपका यहाँ पे क्या आएगा, करंट, ठीक है, एरो एंड then उसके बाद में फंक्शन, ठीक है, ये चीज हो गई। एंड इसके बाद में कॉन्स्ट डिफाइन कर रहे हैं सेक्शन हाइट, ठीक है, इज इक्वल टू यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम, करंट में से dot offset, okay, offset height, ठीक है, ये पकड़ रहे हैं हम किसकी हाइट, कॉन्स्ट सेक्शन, ठीक है, सेक्शन में एन एंड टॉप, ठीक है, इज इक्वल टू आपका करंट ऑफसेट, ठीक है, टॉप से माइनस एटी फाइव। अब ये 85 क्यों है समझिए, यहाँ पे मैं आपका दिखाता हूँ आपको, यहाँ पे आओगे ना आप, इंस्पेक्ट करोगे ना इसको, एंड यहाँ पे आने के बाद आप देखोगे ना इसका क्या निकल रहा है, ये देखिए 85 निकल रहा है इसका, ठीक है, पूरे नेविगेशन का 85, इट मीन्स की हाइट, ओके। तो उस हाइट को मैं यहाँ से इसको माइनस कर रहा हूँ अपने उसमें सेक्शन में से, एंड यहाँ पे आईडी ले रहा हूं मैं, section ID again, and current dot get attribute, ठीक है, इस एट्रीब्यूट में से मैं क्या कर रहा हूँ, उसकी आईडी निकाल ले रहा हूँ, यह है जेएस का मेथड गाइस, ठीक है, मैंने निकाला। इसके बाद में इसके अंदर मैं फंक्शन बना रहा हूँ if स्क्रॉल वाई, ठीक है, greater than section top and, ठीक है, स्क्रॉल वाई, इसके बाद में इज इक्वल टू भी आएगा आपका, ठीक है, लेस देन के साथ सेक्शन टॉप, ठीक है, प्लस सेक्शन हाइट, ओके, जो कि ऊपर जितना भी जो मैं अभी लिख रहा हूँ वो सारा कुछ ऊपर डिफाइन कर रखा है, आप समझ रहे होंगे मैंने क्या क्या निकाला पहले और उसके बाद मैं क्या चला रहा हूँ, ठीक है। एंड उसके बाद में क्वेरी सिलेक्टर चलाना है सिंगल के लिए, ठीक है, सिंगल आइटम के लिए। उसमें हम क्या उठा रहे हैं, dot nav bar hyphen nav A के एच आर एफ को, ठीक है, स्टार का साइन लेंगे, ठीक है, इज इक्वल टू, ठीक है, सिंगल, ठीक है, एंड इसके अंदर कॉन्केनेट करेंगे किसको, सेक्शन आईडी को, एंड इसके बाद प्लस का साइन, ठीक है, एंड यहाँ पे सिंगल डॉट, ठीक है, ये समझ रहे हो आप। यहाँ पे ये सिंगल डॉट लिया मैंने, ये सिंगल डॉट यहाँ से यहाँ, एंड ये सिंगल डॉट के लिए यहाँ से ये, ठीक है, ये चीज समझ रहे हो। इसके बाद लगाएंगे यहाँ पे डॉट क्लास लिस्ट, ठीक है, एंड क्लास लिस्ट के बाद क्या करेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे लेंगे आपका डॉट ऐड, जेएस में ऐसे करते हैं ऐड आपका, ठीक है, एंड यहाँ पे ले लेंगे आपका एक्टिव, ठीक है, एंड इसी चीज को करूंगा मैं कॉपी एंड मैं यहाँ कर दूंगा किसके लिए, एल्स के लिए, ठीक है। तो गाइज आपने देखा कि मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया एंड मैंने इस क्लास का यहाँ पे रिमूव कर दिया ये क्लास, ठीक है। तो ये सारा कुछ फंक्शन कैसे था वो एक बार और देख लीजिए। सबसे पहले हमने एक आईडी निकाली, ठीक है, एक हमने स्क्रॉल का फंक्शन बनाया, उस फंक्शन में हमने वर्टिकल का जो हाइट होती है वो निकाली, फॉर ईच चलाया, हाइट का ऑफसेट में से माइनस करा अपने नेविगेशन को, ठीक है, उसके बाद आईडी निकाली उसमें से, एंड then उसके बाद में हमने चेक लगा दिया आपका स्क्रॉल वाई टॉप एंड उसके बाद में कंडीशन के साथ, ठीक है। इसके बाद चलते हैं अपने ब्राउजर पे, एंड ब्राउजर पे चलने के बाद आप देखेंगे तो अभी बाय डिफॉल्ट आपको होम पे दिख रहा है, ठीक है। अब क्या करना है आपको, अब यहाँ से मैं सर्विस पे गया, ये देखिए सर्विस पे आती है आपका ये अंडरलाइन सर्विस पे आ गया। इसके बाद जैसे ही मैं प्राइस पे जाऊंगा ना, ये प्राइस पे आ जाएगा, ये देखिए। एंड उसके बाद आप देखेंगे गैलरी एंड उसके बाद एक्सपर्ट एंड कॉन्टैक्ट का आपका हाइट टच नहीं हो रही तो इसलिए वो वहां नहीं पहुंच पा रहा, ओके। तो गाइस पूरा का पूरा डिजाइन एक बार आप देख लीजिए, बन चुका है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, सबसे पहले हमारा, मैं एक बार इसको रीलोड कर लेता हूँ, ठीक है। सबसे पहले आपको यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, ये चीज की आपका नेविगेशन है, बैनर है, बैनर के बाद आपका आवर सेक्शन है, इस पे हमने क्या करा, होवर इफेक्ट बनाया जो मैंने आपको दिखाया था, ओके। एंड इसके बाद में आपका इस पे भी होवर इफेक्ट है, ठीक है, ये सारी चीजें बनाई हमने। इसके बाद में हमने ये आपका प्राइस सेक्शन बनाया, ठीक है। प्राइस सेक्शन के बाद हमने गैलरी बनाई, ठीक है। गैलरी में मैंने आपको लाइट बॉक्स दिखाया कि कैसे लगाते हैं इसके अंदर नेक्स्ट एंड प्रीवियस के साथ।
ठीक है, सब कुछ फंक्शनलिटी देता है हमें लाइट बॉक्स, ठीक है। एंड इसी के अंदर मैंने आपको टैब भी फंक्शनलिटी सिखाई कि टैब कैसे बना सकते हैं आप अपने लिए, ठीक है, ये देखिए, ठीक है। एंड इसके बाद में आप देखेंगे यहाँ पे आके, तो यहाँ पे आपका स्लाइडर के साथ में ये होवर इफेक्ट कैसे बनाया मैंने वो भी आपको मैंने बताया, एंड ये इफेक्ट कैसे बना CSS से केवल वो भी आपको पता है। एंड यहाँ पे आपके डॉट्स भी चल रहे हैं, एंड ये स्क्रॉल फंक्शन आपका जो टॉप पे भेजेगा वो, एंड यहाँ पे फुटर का डिजाइन, ठीक है, सब कुछ आपका यहाँ पे HTML, CSS and jQuery and Bootstrap के साथ में बना है। एंड यहाँ से स्क्रॉल पे करेंगे ना, ये देखिए, ठीक है। एंड इसी के बाद में आप इसी चीज को यहाँ पे चलेंगे हम कि यहाँ पे फोन में देखेंगे तो फोन में देखिए, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं यहाँ पे आईपैड प्रो पे देखते हैं, तो ये डिजाइन देखिए आपका पूरा का पूरा यहाँ पे डिजाइन आपका रिस्पॉन्सिव है, ये देखिए पूरा, ओके, ये पूरा डिजाइन आपको दिख रहा है। एंड इसके बाद इसी चीज को मैं आईपैड पे भी दिखा देता हूँ, ये देखिए आपका इसमें नेविगेशन भी चल रहा है, ये देखिए, ठीक है, ये नेविगेशन भी आपका वर्किंग है। तो ये पूरा का पूरा डिजाइन आपको दिख रहा होगा, ये पूरा डिजाइन हमने बना लिया है, ठीक है। एंड इसके बाद में फोन पे चलते हैं, फोन पे आने के बाद आप देखेंगे तो ये देखिए सारा का सारा डिजाइन आपका रिस्पॉन्सिव है, ये देखिए कोई भी कार्ड आपका इधर से उधर नहीं जा रहा, सारा डिजाइन आपका रिस्पॉन्सिव है। तो यही डिजाइन हमने पूरा का पूरा स्टार्ट टू लेके एंड तक बनाया ये। इसके लिए हमने पांच वीडियो की ये सीरीज बनाई थी कि क्योंकि मेरे को स्टेप टू स्टेप सिखाना था आपको, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पूरी की पूरी सीरीज समझ में आई होगी एंड आपने बहुत कुछ सीखा होगा इस वीडियो से। तो अगर आपको वीडियो पूरी सीरीज ये पसंद आई है ना गाइस, तो लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करिए एंड, एंड अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा कि आपको कहाँ कहाँ पे क्या क्या चीज गलत लगी एंड आपको और इसमें क्या इंप्रूवमेंट चाहिए थी कहाँ कहाँ पे, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, जब तक के लिए टिल देन जय हिंद गाइस।